दोस्तों यहाँ पर मेरे पास दो फोन है, पहला है आईफोन, दूसरा है Android. लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने Android फोन को आईफोन बनाना चाहते हैं क्योंकि उन्हें काफी ज्यादा पसंद होता है आईफोन मोबाइल। ऐसे में Android के प्राइस में तो आईफोन मिलेगा नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो आपका फोन है, जो Android फोन है, आप उसे आईफोन बना सकते हैं। मात्र दो मिनट लगेगा और आप अपने Android फोन को आईफोन इजीली बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको छोटा सा काम करना पड़ेगा, वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। सो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हमको चाहिए आईफोन का वॉलपेपर। तो आईफोन का वॉलपेपर के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखो सारी एप्लीकेशन यहाँ पर हमने तीन एप्लीकेशन इंस्टॉल किया। पहला वॉलपेपर का, दूसरा है लॉन्चर का, तीसरा है नॉच का, डायनेमिक आइसलैंड। ठीक है, तो आपको प्ले स्टोर में सारी एप्लीकेशन मिल जाएंगी। ठीक है, आपको यहाँ पर सर्च करना जाके iPhone 15 wallpaper, और यहाँ पर अगर मैं सर्च करता हूं iPhone launcher, सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर iPhone launcher भी आ गया है। सारी एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक वॉलपेपर लगाएंगे अपने मोबाइल में। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जैसे हमने आईफोन का वॉलपेपर एप्लीकेशन ओपन किया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 15 का आ चुका है, नीचे 14 का आ चुका है या 14 का है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सारे के सारे वॉलपेपर मिल जाएंगे जो आईफोन में आ रहे हैं। ठीक है, आईफोन 11, 12, 13, 14 सबका मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम लगाने वाले हैं 15 का। तो मुझे यह वाला अच्छा लग रहा है, मैं सिंपली इस पे क्लिक करता हूं, set as wallpaper home screen. Okay, आप देख सकते हैं कि सेट हो चुका है। अगर मैं कट करता हूं तो आप देख सकते हैं कि जो आईफोन का वॉलपेपर वह सेट हो चुका है। अब दोस्तों दूसरा काम करना, हमको नॉच सेट करना है, जो आइसलैंड डायनेमिक आइसलैंड है। तो आपको डी नॉच प्ले स्टोर पे लिख के सर्च करेंगे, ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको यहां से इसे ऑन करना पड़ेगा। ठीक है, हमने ऑन कर दिया। अब यहां से परमिशन देना पड़ेगा, तो परमिशन भी दे देते हैं क्योंकि बिना परमिशन एप्लीकेशन ओपन नहीं होती, आपको पता है। ओके, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नॉच आ चुकी है। अब यहाँ से आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं, आपको ऊपर रखना है, नीचे रखना है, कहाँ रखना है। आप देख सकते हैं ऊपर चला गया, मोटा रखना है, बड़ा रखना है, लेफ्ट रखना है, राइट रखना है, आप अपने हिसाब से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बड़ा छोटा जो भी आपको करना है यहाँ से कर सकते हैं, सारा यहाँ पर कंट्रोल आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब मैं कट करता हूं तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा डायनेमिक आइसलैंड है वह भी यहाँ पर लग चुका है, आप देख सकते हैं। अब हमको तीसरा काम करना है, हमको लॉन्चर सेट करना है। ठीक है, तो आप जैसे लॉन्चर एप्लीकेशन ओपन करेंगे, सबसे पहले यहां से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे हम गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर यह आपसे परमिशन मांगेगा स्टोरेज का, कैमरा का, कॉल का, तो आपको परमिशन दे देना है। यहाँ से परमिशन दे देते हैं, ओके ओके ओके, ठीक है। अब जैसे हम परमिशन देंगे, आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो इसका नोटिफिकेशन एक्सेस है दिखा रहा है। अगर आप एग्री करते हैं तो नोटिफिकेशन भी कुछ इस तरीके से आएगा, तो हम एग्री कर देते हैं और यहाँ से एप्लीकेशन को परमिशन दे देते हैं। यहाँ पर है तो यह iPhone 15 नाम प्ले स्टोर में दिखाएगा, लेकिन यहाँ पर 14 दिखा रहा है, सॉरी। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे तीन बटन है, ठीक है। अगर आप इन बटन को हाइड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, बटन हाइड हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि बटन हाइड ना हो, ओके।
ठीक है ठीक है ठीक है।
तो दोस्तों आपने देखा जब हम बात कर रहे थे तो ऊपर यहाँ पर शो भी हो रहा था, अचानक मुझे एक कॉल आ गया था। तो जो चीज मैं आपको बता रहा था, अगर आप इस बटन को गायब करना चाहते हैं तो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो आप नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके से आएगा, आप देख सकते हैं। तो हम इसे हाइड कर देते हैं। आपको यहाँ पर फुल स्क्रीन पे सेलेक्ट करके गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। सो फाइनली जो हमारा मोबाइल है, अगर आप इसे डिफॉल्ट लॉन्चर सेट करना चाहते हैं तो आप डिफॉल्ट लॉन्चर सेट कर सकते हैं, यानी हमेशा यही आएगा, ठीक है। तो जस्ट मैं आपको दिखा देता हूं। ओके, आप देख सकते हैं जो हमारा सारा का सारा यूआई है, यूजर इंटरफेस है, चेंज हो चुका है। यहाँ पर आपको शॉर्टकट भी दिख जाएगा जो आईफोन वाला होता है, आप देख सकते हैं। ओके, अब अगर आप स्वाइप करेंगे, स्वाइप करेंगे, स्वाइप करेंगे और यहाँ पर यह भी चीज आपको दिख जाएगा, आप देख सकते हैं। ओ भाई मस्त, देखो एकदम आईफोन की तरह, पूरा का पूरा आईफोन की तरह दिख रहा है। इधर देखो एक नंबर। और दोस्तों जो भी एक्टिविटी होती है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा डायनेमिक आइसलैंड है वहां पर भी दिखा रहा है। ऐसा नहीं कि चलो फेक है यार, कुछ दिखाएगा नहीं दिखाएगा पता नहीं यार, लाइट भी चली गई। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन भी देख लो पूरा फुल टू आईफोन, आप देख सकते हैं फुल टू आईफोन हम एक्सेस भी कर सकते हैं। ओ भाई मस्त है यार, ये भी देखो पूरा का पूरा आईफोन की तरह, नोटिफिकेशन भी पूरा आईफोन की तरह। सो, उम्मीद करता हूँ video pasand आई होगी। video pasand आती तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।